समस्तीपुर जिले की कल्याणपुर विधानसभा से आम जनमत पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष अनामिका पासवान ने नामांकन किया और वही नामांकन के बाद उन्होंने जनता को संबोधित भी किया।
कभी हार नहीं मानते, वो लड़ना चाहते हैं।
अरे यार,
महिलाओं के साथ हो रहा बलात्कार है, हर तरफ बढ़ रहा अपराध है, युवा हमारा बेरोजगार है। जो वर्तमान सरकार है वो जनता को इतना बेवकूफ कैसे समझ रहे हैं?
समस्तीपुर जिले की कल्याणपुर विधानसभा से आम जनमत पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अनामिका पासवान ने नामांकन किया। नामांकन के बाद अनामिका पासवान ने कहा, मैं कल्याणपुर के जनता की अदालत में गई हूँ, फैसला जनता को करना है। मुझे पूर्ण विश्वास है जनता इस बार फैसला देगी। जनता के लिए कष्ट कष्ट है और नेताओं के लिए मुद्दा है। जूट मिल के मुद्दे पर उन्होंने कहा, ये बात जनता को समझना पड़ेगा कि कभी लोकसभा में जूट मिल का सायरन बजाया जाता है और कभी विधानसभा में बजाया जाता है। जो सरकारी कुर्सी पर उनके मंत्रीगण बैठे हुए हैं वो जनता को इतना बेवकूफ क्यों समझ रहे हैं, ये नहीं समझ में आता। Bureau report, H B N news.
फिर से आप हार नहीं मानी, कल्याणपुर से आ रही है, क्या लगता है
योद्धा कभी हार नहीं मानते, वो लड़ना जानते हैं।
अरे यार,
और जब जनता की लड़ाई हो और लड़ने वाला वाकई में सच्चा योद्धा हो तो वो लड़ने से कभी हार नहीं मानता। और मैं कल्याणपुर की जनता की अदालत में गई हूँ, फैसला जनता को देना है और मुझे पूर्ण विश्वास है कि जनता इस बार वाकई में फैसला दे।
इस बार क्या कोई खास मुद्दा होगा या पुराना ही रहेगा?
जी, पुराना मुद्दा क्या है? आपके पास तो कई मुद्दे हैं। आपके पास बाढ़ है, आपके पास सुखाड़ है, मार धाड़ है, हर तरफ बेकारी है, महिलाओं के साथ हो रहा बलात्कार है, हर तरफ बढ़ रहा अपराध है, युवा हमारा बेरोजगार है। मुद्दा ही मुद्दा है जनता के लिए, तो कष्ट ही कष्ट है और नेताओं के लिए मुद्दा है। पर मैं तो जनता के कष्ट को समझने के लिए उनके
जूट में जूट मिल का जूट मिल का हुटर बजा और फिर बंद हो गया।
तो वो तो यहाँ की जनता को अब समझना पड़ेगा कि कभी लोकसभा में सायरन बजाए जाते हैं, कभी विधानसभा में सायरन बजाए जाते हैं, और जो सरकारी कुर्सी पे बैठे उनके मंत्रीगण, जो वर्तमान सरकार है, वो जनता को इतना बेवकूफ़ कैसे समझ रहे हैं, मुझे ये समझ में नहीं आता। जब इलेक्शन का टाइम आता है तो सायरन बजता है और इलेक्शन खत्म होते ही जूट मिल हो या कोई भी मिल हो वो बंद हो जाता है।
तो आपके विरोध में सत्ता पक्ष के मंत्री लड़ रहे हैं तो क्या कहेंगे?
तो इसको समझा जाए जूट मिल है कि झूठ मिल है? ये जूट मिल है कि झूठ मिल चालू हुआ?
अब झूठ मिल का लीजिए या झूठ मिल कह लीजिए, कभी चाचा चालू करते हैं, कभी भतीजा चालू करते हैं।
तो आपके विरोध में सत्ता पक्ष के मंत्री हैं, प्रत्याशी, क्या कहेंगे उनके बारे में? कैसे अपनी नैया पार लगाएंगे?
अब तो उनको अपनी नैया पार लगानी है, वो साम दाम दंड भेद सब इस्तेमाल करेंगे और हम तो जाएंगे जनता की अदालत में। फैसला जनता को देना है, लोकतंत्र की मालिक जनता है। और
क्या सच है क्या झूठ, अब होगा जो सच वही Khabar. हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे H B N news.